कोर गुरूप की बैठक में बीजेपी ने तैट किया है कि खुद बिहार की 40 लोग सभा सीटों में से 30 पर चुनाव लड़ेगी और 10 सीट सायोगी दलों को देगी क्या आपको लगता है कि 10 सीट पर सायोगी दल मान जाएंगे क्योंकि चार से पांस दल है चोटी-चोटी पार्टियां है रवी सर नहीं देखिए ऐसा है कि कोर गुरूप की बठक भारती इंता पार्टी की हो सकती है लेकिन कोर गुरूप एंडिये का कोर गुरूप नहीं है यह और भारती जंता पार्टी को बिहार में 2019 को दोहराना है तो उसको सारे जो घटक बल है या उसके साथ जो जुड़ने वाले दल है उसको confidence में लेना पड़ेगा तभी जो है सो वह 2019 जो भारती इंता पार्टी के परदर्सन रहा है लोकसभा के तुनाओं में वैसा ही हो पाएगा नहीं तो फिर मुश्किल है तो ऐसे में वह भारती इंता पार्टी अगर चाहेगी महादलित वोट को अपने पाले में क करना और उसके लिए महादलित कर लिए या फिर दलित कर लिए चिराक पासवान और जीतनरामाजी और साथ में उपंद्र को स्वाहा तो यह सब को डिक्टेट करके डरा करके चाहिए तो जिस तरह से अटल बिहारी बाजपे गटबंधन चलाने का जिस तरह से वह चलाते थे उस तरह से चलाने से ही चलेगा नहीं तो फिर यह हो जाएगा क्योंकि सामने आपके आपका बिहार में जो सो बहुत मजबूत महागटवंधन आपके समक्ष खड़ा है यह समझना पड़ेगा इंडिये को नहीं तो क्योंकि देखे इस बार जो पहली बार ऐसा हो रहा है हम बार बार इस चीज को कर रहे हैं कि पहली बार हो रहा है कि लोग सभा के चुनाओं में जदियू आरजेदी कॉंग्रेस और बामजल मिल करके चुनाओं लड़ने जा रहा है तो ऐसे में मजबूत जो इंडिये के समक्ष जो एसो महागटवंधन है बिहार में तो इसको किस तरीके से आप ले सकते है हैं बीजेपी कोर ग्रूप की बैठक में जो ये तरह से चर्चा हुई है कि इतनी सीटों पर हम लरेंगे और बांकी 10 सीटों पर सायोगियों को समेटा जाएगा तो क्या ये प्रेक्टिकल लगता है देखिए सब दल चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा सीटों पर लरे कुल मिला करके ये 2014 का जो फर्मूला है वही अपनाने जा रहे है बीजेपी जो अब तक लग रहा है लेकिन क्या ये एक तरीके से फर्मान नहीं लगता है जो टीप एक्टसेप्ट करे की सायोगियों करेगा देखिए कोई करे न करे लेकिन चिराग पासवान नहीं करेंगे चिर पूरफर फ्हगड़िया और मदवनि मिली थी महाकट बंदन में 2019 में क्या वह एक सीट के लिएpty तयार हो जाएंगे जीतना माजी की पार्ती जोंटी पांसलोक सवा की सिट दिमांद कर रहे 튀 क्या वो एक सीट पर आजी हो جाएगी जो की पार्ती यह नहीं करेगा काहे कि लिए करेगा मनें कि राख पासवान की कहले यह पस्पति पारस की बदेने की बात चल रहे हुँ चिराघ पासवान पो तीन सीट देने की साथ का पान लुच हो लेकिन इस तरह से जो जबर्जस्ती का डिक्टेटर शीप और ठोपने की बात तो ऐसे नहीं चलता है ऐसे थोड़ी चलेगा और सब देखेगा कोई तयार नहीं होगा और यह विद्रो हो जाएगा और इस तरह से जिस तरह से बात च्छन करके आ रही है ऐसा तो लग रहा है कि चिराग पास्वान महागटवंधन में कहीं चले जाएं जो जो आसंका और संका जताई जा रही थी प महागटवंधन का दरवाजा बंद हो चुका है मुके सानी भी बंगला खाली कर चुके हैं तो फिर वो भी महागटवंधन में नहीं जा सकते हैं उपेंदर कुषवाहा भी जेडियू से अलग हुए हैं तो उनके लिए भी कोई आप्शन नहीं बसता है बीजेपी के लावा चिराग पासवान नितीज से खार खाय हुए हैं तो उनके लिए मागटवंधन से में रास्ता नहीं बसता है इसलिए हम जैसा चाहेंगे वैसा ही ये लोग करेंगे तो ऐसा प्रेक्टिकल मुझे तो नहीं लगता है आपको क्या लगता है जर्ण इस तरह की बात है चिराग पासवान का ठीक है नितीज कुमार से खार खाये हुए लेकिन वह प्रसाद यादों से उनकी बहुत अच्छी है लालू प्रसाद यादों को अपना वो पिता तुल और गार्जियन मानते हैं अभी भावक कहते हैं वो और तो ऐसे में वहां पर मह गटबंधन में लालू प्रसाद यादों जब हैं तो चिराग पासवान जितनी सीट मांगेंगे उतनी सीट उनको कमफर्टेवली वहां पर मिल जाएगा उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है और मुझे भी मुझे भी यह लग रहा है कि चुटी जीतन ना माजी अब महां गट जल गए हैं तो दलित का नेता भी चिराग पासवान कहा जा रहा है कि एंडियेट के पाठ हो सकते हैं और माजी भी एंडियेट में जाने की खबरे हैं ऐसे में मुझे लगता है कि अगर चिराग पासवान की शर्ते नहीं मानी गई या चिराग पासवान पर अपनी शर्ते लिए तो वहां पर चिराग पासवान से सारे गिले शिक्वे भुला कर नितीज कुमार भी उन्हें चुक्टी बीजेपी को हराना है तो नितीज कुमार भी कंप्रमाइज तर सकते हैं और तेजस्वी यादों से तो करा जाता है कि उनकी बाचित भी होती रहे और इफ्टार प उन्हीं पर नहीं उपेंद्र कुस्वाहा पर भी देखिए ये किसी को ये कोई मान लेता है कि उनकी जो है सो महाकटबंधन से अलग हो गई है और वह महाकटबंधन छोड़ करके इधर चले आए हैं तो ऐसी बाद देखिए पॉलिटिक्स में राजनी तो यही है कि वो गनि पासवान तो किसी दिन अगर जिदी उनको लगा तो वह वह तेवर में आ सकते हैं यह महांगा पड़ जाएगा अंडिये को इसे में तो हम एक लाइन में कहा जाए थोड़ा सा करा शब्द होगा लेकिन यह हो सकता है कि यह बीजे पिक लिए आत्मघाती कदम हो जाए बीहा में तो उसको मैं बहुत कदम रखना पड़ेगा हमको नहीं लगता है किस तरह से कोर कमिटी में जवरंत थोपने की बात आई हो और यह लोगों को फ्लेक्सिबूल होना पड़ेगा यह जो तीस सीट अपने लड़ने की बात करना है भारतियंता पार्टी का कोर में निर्शि में जिस तरह से जितनी मजबूती के साथ महागट बंधन चल रहा है तो ऐसे में उनको भारतियंता पार्टी कह लिजे एंडिया कह लिजे बिहार में उसको बहुत कठीन चुनोती का सामना करना पड़ेगा देख लिजे एक और आकड़ा है हमारे पास 2014 में बीजेपी को 30% वोट आया था और सिटे बीजेपी टे सयोगी दलों ने अच्छी खासी केंती थी लेकिन अब बीजेपी को और छोर दिया जाए तो रेस्ट 70% उधर है बाकि 70% में से माजी सहनी चिराग पास्वान मारे पास आ जाये लेकिन फिर भी एक मुझ कहा जाये तो मोटा वोट बैंक मतलब ज्यादातर जो पार्ती हों के छे पारटी का टपन्दन है तो ज्यादातर महां कट बन्दन के पाले में अगर उस तरीके से देखिये पार्टी यों लिहाज पर तो तो ऐसे में यह डिसीज प्रेशर बनाने की कोशिस हो रही है असल में बिजेपी कुछ और सोच ते रखी हो और ऐसा अभी पत्ता नहीं खोली चुकि ज्यादा प्रेशर बनाएगी तो हो सकता है तो यह के बदले में दो सिख देते हैं ने भारते इनता पार्टी का जो ठिंक टैंक है वह काज क्या जो था वो शा। भलों का था अभ इड़ी चैनलों का अब यह लोग में इंडीय के हमारा जो सो वो में सामनों का हो गया तो इससेselfी ठील čिलहाल तो लहां बीजेपी और यह पशुपती पारस अगर चिराग आ जाते हैं घर र्टा पासवान आ गया प्षपती पारस है उपहिंद्र कुश्वाह् तो तीन दो पांच इधर हो गया और एक जो अल्रेडी है तो अच्छे दल हो गया तो ठीक है बराबर हो जाएगा तो यह मुकाबला काटे का होगा लेकिन अगर इस तरह से भारतिन्ता पार्टी अगर जिदी सूजबूत से कदम नहीं उठाती है और इस तरह से थोपेगी तो यही का सकते हैं कि किसी भी सूरत में किसी भी एंगल से आपको यह नहीं लग रहा है त्धश शीटो पर स्वयोगी दलों को बीजेपी समेट पाएगी कंड्मीन्स कर पाएगी सटिस्फाइट कर पाएगी बिलकुल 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 वसात नहीं होने वाला यह देखिए उसको उदार दिल भारतियंता पार्टी को दिखाना पड़ेगा और इस तरह से देखिए राजनीत में समेटने के भासा बहुत बिलो द बिल्ट है जहां तक हम समझ पाते हैं समेटने की भासा कभी नहीं होनी चाहिए और भारतियंता पार्टी के अगर जिदी इस तरह की कि सै सेली है तो उसको भी इस पर अपने सेली पर लगाम लगाना होगा और नहीं तो आने वाले समय में यह सुप संक्यत नहीं है भारतिंता पार्टी के लिए चलिए इसी लाइन के साथ हम इस चर्चार को विराम देते हैं बहुत-बहुत धन्यवाद से